Hi friends, welcome to my YouTube channel BSEB Study Classes. तो आज हम लोग बायो का क्लास करने वाले हैं, जिसमें हमारा टॉपिक है वहन, जिसको transporation भी इंग्लिश में बोला जाता है, ठीक है। तो आज हम लोग ये बायो का जो थर्ड पार्ट है हमारा वहन, ये वहन जो ये हमारा टॉपिक है, न्यू टॉपिक है वहन। इसके बाद हम लोग उत्सर्जन पढ़ेंगे, ठीक है। पोषण, श्वसन, ये सब चीज़ हम लोग बैक साइड में पढ़ चुके हैं, ठीक है। आज हम लोग वहन स्टार्ट करने वाले हैं। तो वहन को क्या बोला जाता है इंग्लिश में? transporation. अब वहन होता क्या है, वहन के बाद वहन वे इसमें हमारे बॉडी में वहन किस प्रकार से वर्क करता है, वहन का क्या हमारे भूमिका है हमारे बॉडी के अंदर, उसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग का चैप्टर ये टॉपिक, मेन टॉपिक है हमारा क्या, वहन। लेकिन हम लोग पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं किसमें, जैव प्रक्रम में पढ़ रहे हैं। हमारा जो एक्सरसाइज का नाम है, चैप्टर का नाम है क्या है, जैव प्रक्रम है, और उसका पार्ट्स क्या है, वहन पढ़ रहे हैं, ठीक है। पोषण श्वसन हो चुका है, अब वहन हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। इसके आगे हम लोग उत्सर्जन पढ़ेंगे, ठीक है। तो वहन में होता क्या है, क्या बोलता है, खून के द्वारा सभी आवश्यक सामग्री पूरे शरीर में भोजन तथा वर्ज्य पदार्थ को बाहर निकालने में सहयोग करना वहन कहलाता है। अब जैसे आप लोग को डेफिनेशन आ जाता है डायरेक्ट कि वहन क्या है, व्हाट इज transporation, लेकिन एक्चुअली हम लोग हिंदी मीडियम में पढ़ रहे हैं तो उसको हम लोग वहन पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन जो सीबीएसई बोर्ड का बच्चा लोग है उसको आ सकता है, आएगा है ऐसे व्हाट इज transporation, ठीक है। तो हम लोग हिंदी में पढ़ रहे हैं तो हिंदी में हम लोग जवाब देंगे क्या, कि जैसे पूछ दे कि वहन है क्या, transporation होता क्या है, तो खून के द्वारा सभी आवश्यक सामग्री पूरे शरीर में भोजन तथा वर्ज्य पदार्थ को बाहर निकालने में सहयोग करता है, वह उसे वहन कहते हैं या वहन कहलाता है, ठीक है। ये हुआ। अब आता है हमारा टॉपिक। देखिए इसमें वहन में जो जो चीज़ हम पढ़ाएंगे आप लोग main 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 topic की तरह पढ़ाएंगे, हर एक को अलग अलग, मतलब कि हच के द्वारा, ये हच जो शो कर रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ये जो हच ऐसे करके लिखे हुए हैं हम, हच इस तरह से, ये मेन टॉपिक मान लीजिएगा कि इस वहन में ये टॉपिक पढ़ना है, जैसे मानव में वहन, transporation इन ह्यूमन बींग्स, तो ये वहन के अंतर्गत ही आएगा, लेकिन वहन में ये एक मानव में वहन जो पढ़ने के लिए है ये एक टॉपिक है, ठीक है। तो ये जो अभी हम लोग जो भी पढ़ेंगे सब वहन में पढ़ेंगे, transporation में पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब मानव में वहन हम लोग का आता है कि मानव में वहन किस प्रकार से होता है, ठीक है। तो क्या बोलता है, हमारे शरीर में भोजन से प्राप्त पोषक तत्व, एक्चुअली हम लोग सारे लोग बचपन से ये चीज़ पढ़ते आ रहे हैं कि जो चीज़ हम लोग खा अन्न वगैरह खाते हैं, अनाज वगैरह जो हम लोग खाते हैं, उससे हम लोग को बॉडी में क्या होता है, पोषक तत्व मिलते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स, ये सब चीज़ हम लोग को मिलता है। सारे लोग आप लोग जानते हैं, ये बच्चे वाले चीज़ है, ये चीज़ आप लोग को बताना ज़रूरी नहीं है, लेकिन हम एक बार दोहरा दे रहे हैं, ठीक है।
तो क्या बोल रहा है, हमारे शरीर में भोजन से प्राप्त पोषक तत्व, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि सारे पदार्थ रुधिर, रुधिर का मतलब यहाँ पे खून, खून, ठीक है, द्वारा वहन किया जाता है, अर्थात सभी अंगों में पहुंचाया जाता है, ठीक है। ये चीज़ भी आप लोग जान रहे हैं। जैसे हमारे बॉडी में क्या होगा, जब हम लोग पोषक तत्व जब भोजन ग्रहण करते हैं और उससे हम लोग को पोषण, पोषक तत्व मिलता है, तो हमारे जो वहन करने वाला के transporation से एक चीज़ आप लोग यही जानिएगा, परिवहन मतलब कि एक जगह से क्या दूसरे जगह क्या करेगा, ले जाने का वर्क करेगा। और वही चीज़ हम लोग पढ़ रहे हैं, वहन में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वहन में जो भी चीज़ होगा वो हमारे बॉडी में क्या करेगा, एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की क्रिया ही करेगा, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पे बताया जा रहा है कि हमारे शरीर में भोजन से प्राप्त पोषक तत्व एवं तथा पोषक तत्व ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि शरीर पदा-, शरीर सारे पदार्थ रुधिर द्वारा वहन किया जाता है। वहन किया जाता है कहने का मतलब क्या कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना। जैसे हमारे बॉडी में खून से सारे नसों के द्वारा सारे एरिया में क्या हो रहा है, ब्लड के ब्लड सर्कुलेशन से क्या हो रहा है, पहुंचाया जा रहा है, ठीक है। अर्थात सभी अंगों में पहुंचाया जाता है। सभी अंगों का नहीं मतलब कि हमारे बॉडी जितना पार्ट्स ऑफ बॉडी में सारे अंगों में क्या किया जाता है, पहुंचाया जाता है। किसको, पोषक तत्व को। किसके द्वारा, ब्लड के द्वारा, मतलब रुधिर के द्वारा, खून के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग नोट कीजिए, बाकी हम आगे पढ़ने जा रहे हैं। अब हमारा नया टॉपिक आएगा। सारे जो जो चीज़ हज के द्वारा हम शो करेंगे वो टॉपिक रहे, वो मतलब पार्ट्स रहेगा किसका, वहन का ही रहेगा, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट्स कीजिए, बाकी हम आगे चलते हैं। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक क्या है, हमारा हृदय पंप। क्या, हमारा हृदय पंप। हमारा हृदय पंप करने मतलब क्या, जो हमारे हार्ट है उसका जो, जो भी सारे जितने भी सारे पंप्स वगैरह है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए फिगर तो हम अपने से बनाए हैं, लेकिन ये अच्छा नहीं बन पाया है, जो भी है जैसा है सही है, आप लोग समझने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग देख लेते हैं, इसमें क्या बोला जा रहा है और इसके बारे में फिर हम इसमें से पढ़ेंगे, ठीक है। क्या बोलता है, हमारा हृदय एक पेशीय अंग है। हमारा हृदय है जो कैसा अंग है, पेशीय अंग है, जो मुट्ठी के आकार के होता है। मुट्ठी के आकार के होता है, जैसे इस प्रकार से अगर मुट्ठी अगर दिखाया जाए तो यहाँ पे अगर इस इसको देखेंगे तो एक गोला, छोटा गोला की तरह ही दिखता है, ठीक है। किसके आकार का, मुट्ठी के आकार के होता है। क्योंकि खून ऑक्सीकृत अर्थात ऑक्सीजन से युक्त तथा कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड युक्त दोनों का ही वहन करता है। किसका, ऑक्सी ऑक्सीकृत ऑक्सीकृत अर्थात ऑक्सीजन से युक्त तथा कार्बन डाइऑक्साइड से युक्त दोनों का ही क्या करता है, वहन करता है। अतः दोनों तरह के खून को आपस में मिलाने से रोकने के लिए हमारा हृदय कई कोष्ठों में बटा होता है। अब हृदय जो हमारा कई कोष्ठों में बटा होता है उसके बारे में आगे पढ़ेंगे। बाकी हम लोग अभी फिगर के देखते हैं, फिगर से समझते हैं कि फिगर में किस तरह से बायां निलय, दायां निलय, बायां ये कहाँ गया, बायां अलिंद दायां अलिंद कहाँ कहाँ होता है, वो चीज़ हम लोग इसमें देखते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हृदय पंप, ये हमारा हृदय हुआ। बाकी ये इसमें जो जो ये पंप की तरह आप लोग को दिख रहा है, ये हृदय पंप होता है, ठीक है। अब इसमें फिगर के अनुसार इसमें डायरेक्ट हम आप लोग को एक चीज़ यही समझाना चाहते हैं कि इसमें फिगर में आप लोग देखिएगा, यहाँ पे भी समझिएगा, अगर इस फिगर से आप लोग को समझ में नहीं आ पा रहा है तो आप अपने बुक्स को ओपन कीजिए और वो बुक्स में हृदय पंप, हमारा हृदय जो पढ़ने को है उसको ओपन करके रखें। इसमें हम समझाते चलेंगे और आप उसमें देखते चलिएगा, ठीक है। जहाँ जहाँ बताएंगे उस वहाँ वहाँ आप लोग बुक्स में देखिएगा तो आप लोग को समझ में ज़रूर आएगा। देखिए ये, ये साइड वाला ये जो लाइन पे है, ये लाइन पे है अंतरा निलय, अंतरा निलय भीति है, ठीक है। और ये साइड बायां निलय, ये साइड दायां निलय। और यहाँ से जो आया तीर के हिसाब, तीर के द्वारा वो त्रिदाली कपाट है, त्रिदाली कपाट होता है, कपट नहीं, त्रिदाली कपाट होता है, ठीक है। और यहाँ पे ये वाला है जो द्विदली कपाट होता है। और ऊपर में देखिए बायां अलिंद इधर और दायां अलिंद इधर होता है। उसी प्रकार बायां निलय इधर और दायां निलय इधर। ये पश्च महाशिरा है जो इस तरह से पंप जो निकला है, और ऊपर में फुफ्फुस शिराएं हैं और ये अग्र महाशिरा है ऊपर वाला, ठीक है। इसमें इतना ही फिगर में, इस फिगर को हम हमेशा के लिए यहाँ पे रखेंगे। हमेशा के लिए कहने का मतलब क्या कि जब तक हम हमारा हृदय पंप हमारा टॉपिक चलते रहेगा तो ये हृ-, ये जो हृदय बना हुआ है, जो मानव का हृदय ये बना हुआ है, इसको यहाँ पे फिगर में हम रखे रहेंगे ताकि हमको फिगर से समझाने में आसानी हो, बार बार फिगर बनाने में दिक्कत होता है, ठीक है। तो आप लोग इसको नोट्स कीजिए, बाकी हम आगे चलते हैं। इसमें आता है हमारा, हमारा हृदय पंप में कितने भाग में होता है, हमारा हृदय किस प्रकार से होता है, यहाँ पे आप लोग को फिगर में बैक साइड में आप लोग को हम दिखाएं। अब इसमें हमारा हृदय का भाग जो भी है, हृदय का भाग में आप लोग इसमें देखिए क्या बोलता है, मनुष्य में हृदय मुख्यतः दो भागों में बांटा, बटा हुआ है, दो भागों में बटा हुआ है। जैसे यहाँ पे एक साइड ये वाला, एक साइड ये वाला, तो दो भाग हो गया। अब उसमें दायां निलय होता है और एक दायां अलिंद होता है, और एक बायां निलय होता है, एक बायां अलिंद होता है। जैसा कि आप लोग को फिगर में हम दिखाएं, दायां अलिंद दायां निलय, बायां अलिंद बायां निलय, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट्स कर लीजिए और फिगर को साथ में नोट्स कर लीजिएगा। फिगर आप लोग अगर नोट्स नहीं किए हैं तो उसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाद में क्या कीजिएगा, नोट्स उसको उतार लीजिएगा, फिगर को बना कर बना लीजिएगा, ठीक है। इसमें आप लोग इसको नोट्स कर लीजिए, बाकी आगे चलते हैं। अब हम लोग का नेक्स्ट पार्ट आता है क्या, रक्त दाब, रक्त दाब, ठीक है। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या बोलता है कि रुधिर वाहिकाओं के भित्ति के विरुद्ध जो दाब लगता है उसे क्या कहते हैं, रक्तदाब कहते हैं। रुधिर वाहिकाओं के भित्ति जो दाब, जो सॉरी, रुधिर वाहिकाओं के भित्ति के विरुद्ध जो दाब लगता है उसे रक्तदाब कहते हैं। रुधिर का मतलब बैक साइड में आप लोग को हम ब्लड बताए थे, खून बताए थे। तो क्या बोलता है, रुधिर वाहिकाओं के भित्ति के विरुद्ध, रुधिर वाहिकाओं के भित्ति के विरुद्ध जो दाब लगता है उसको क्या बोला जाता है? रक्तदाब बोला जाता है, उसे रक्तदाब कहते हैं। यह दाब शिराओं की अपेक्षा धमनियों में बहुत अधिक होती है। शिराओं की अपेक्षा कहाँ अधिक होती है? धमनियों में अधिक होती है। धमनी के अंदर रुधिर का दाब निलय प्रकुंचन, धमनी के अंदर रुधिर का दाब, रुधिर का दाब क्या? निलय प्रकुंचन के दौरान प्रकुंचन तथा निलय अनुशिथिलन के दौरान धमनी के अंदर का दाब अनुशिथिलन दाब कहलाता है। ठीक है, एक नोट्स में आप लोग जैसे बीपी, बीपी हम लोग ब्लड प्रेशर जो हम लोग बोलते हैं, ब्लड प्रेशर रक्त दाब, वही तो अब आप लोग को बताना चाह रहे हैं, ब्लड प्रेशर के बारे में ही बताया जा रहा है। जैसे एक नोट्स में क्या लिखा गया है कि समान प्रकुंचन दाब लगभग 120 mm तथा अनुशिथिलन दाब लगभग 80 mm होता है। 120 ऐसे इस तरह से बीपी जो होता है, बीपी कितना 120 mm और नीचे 80 mm, इस तरह से नापा जाता है। जैसे आप लोग जाइएगा डॉक्टर के यहाँ और बोलिएगा कि हमारा बीपी ब्लड प्रेशर क्या कर दीजिए, माप दीजिए, तो वो एक ऐसे मशीन निकालेगा, तो उसका उसको बोल सकते हैं कि स्टोमन बॉक्स देखें ना आप लोग, स्टोमन बॉक्स की तरह ही रहेगा। स्टोमन बॉक्स में इस तरह से खुलता है ढक्कन, लेकिन उसमें क्या किया जाएगा, जैसे देखिए मान के चलिए हमारा इस तरह से ये बीपी नापने वाला मशीन है, तो ऐसे खोलेगा, ओपन करेगा, इसमें ऊपर की ओर क्या करेगा, पारा ऊपर में ऐसे शो करते रहता है, दो लाइन में रहेगा, ऊपर के पंप द्वारा क्या डाला हुआ रहता है और नीचे क्या रहेगा, पारा बैठा हुआ रहता है। ठीक है, और एक प्रेस करने वाला मुट्ठी में वो अपना क्या रखा रहता है, बैलून की तरह रहता है, उसको जब प्रेस करता है और एक हाथ में आप लोग को बैंडेज की तरह क्या बीपी नापने वाला वो ऐसे बांधेगा और इधर क्लिप की तरह लगाएगा और हाथ में क्या करेगा, वो पुश करेगा और अपने आला के द्वारा आपके हाथ में यहाँ पे आला से वो अपने कान में डालेगा, वो जो तो टू पिन की जैसा रहता है वो अपने कान में, और एक जो ऐसे ऐसे पुश करने वाला रहता है वो आपके नस के यहाँ पे डालेगा, और एक पट्टी जो रहता है यहाँ पे बॉडी के पास में बांधता है। ठीक है, तो बॉडी के पास में पट्टी बांधेगा, यहाँ पे वो पुश करने वाला जो दाबने वाला रहता है जिससे ढुक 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 आवाज़ करता है, अगर हार्ट के पास में अगर आप सटाएंगे उसको तो आपके कान में क्या करेगा, धक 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 इस तरह से क्या आवाज़ करता है। तो उसी को उसी को डॉक्टर क्या करता है, कान में बांध लेता है यहाँ पे और पट्टी यहाँ पे बांधता है, और यहाँ से जब पुश करता है तो पारा क्या होता है, ऊपर नीचे अप डाउन होता है, उसी से हम लोग को क्या बीपी हम लोग हमारा मापा जाता है। ठीक है, एक्चुअली हमारे नॉर्मल पर्सन जो स्वस्थ व्यक्ति होते हैं उसमें उनमें कितना बीपी रहना चाहिए, 120 ट्वेंटी एम एम अपॉन एटी एम एम। ठीक है, रक्तदाब में इतना ही पढ़ना है, आगे आप लोग को आगे चीज़ प्लेटलेट्स के बारे में बताएंगे आप। नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक हमारा प्लेटलेट्स है, लसिका है, ये सारे चीज़ है, इसको आप लोग नोट कीजिए, बाकी आगे चलते हैं।
हमारा अगला टॉपिक आता है प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स द्वारा अनुरक्षण, ठीक है। प्लेटलेट्स द्वारा अनुरक्षण हम लोग किस प्रकार से करते हैं, हमारा बॉडी में प्लेटलेट्स का क्या भूमिका है, हमारे बॉडी में अगर प्लेटलेट्स नहीं रहे तो हम लोग, हमारा बॉडी क्या रह पाएगा या नहीं हो रह पाएगा, उसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे प्लेटलेट्स के बारे में। क्या बोलता है, ब्लड में प्लेटलेट्स कोशिकाएं होती है। किसमें? ब्लड में प्लेटलेट्स कोशिकाएं होती है। यह प्लेटलेट्स कोशिकाएं ब्लड के साथ पूरे शरीर में दौड़ती है। प्लेटलेट्स के साथ में क्या करती है? ब्लड के साथ प्लेटलेट्स कोशिकाएं पूरे शरीर में क्या करती है? रनिंग करती है, दौड़ते रहती है, ठीक है। और किसी भी स्थान पर ब्लड को किसी भी कारण से रोकती है। ब्लड क्या सॉरी और किसी भी स्थान पर ब्लड को किसी भी कारण से रोकती है। किसी भी कारण से रोकने के कहने का मतलब क्या, जैसे कि कट छट जाता है तो वहाँ पे ब्लड अगर प्लेटलेट्स अगर नहीं रह पाए ब्लड में तो क्या हमारा वो ब्लड क्या रहते रहेगा, हमेशा वो क्या रहेगा, फ्लो होते रहेगा, बहते रहेगा, ठीक है। तो उसी को रोकने के लिए हमारा अहम भूमिका किसका है, प्लेटलेट्स का, प्लेटलेट्स कोशिकाओं का भूमिका है। किस लिए? ब्लड्स को रोकने के लिए। अगर कट छट जाता है, एक्सीडेंटल, एक्सीडेंटल केसेस में ये ज़्यादातर यही होता है कि ब्लड क्या होता है, फ्लो कर जाता है। जैसे एक्सीडेंटल केस में क्या होता है, कहीं जैसे एक्सीडेंट हुआ उसके बाद वो गाड़ी वगैरह से लगने के कारण क्या होता है, ब्रेन या फिर हाथ पैर ऐसे ऐसे क्या होता है, ब्लड क्या होने लगता है, फ्लो होने लगता है। अगर बॉडी में प्लेटलेट्स की मात्रा अगर कम हो तो आप लोग आप लोग का जो ब्लड होगा वो निरंतर क्या होते रहेगा, फ्लो होते रहेगा। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। प्लेटलेट्स अगर नहीं होगा आपके ब्लड के साथ में, ब्लड कोशिका ब्लड में अगर प्लेटलेट्स की कोशिकाएं नहीं मौजूद रहेगी तो आपका जो कटने छटने की जगह है वहाँ से ब्लड क्या होगा, निरंतरण क्या होगा, फ्लो होते रहेगा, ठीक है। तो उसी को रोकने के लिए प्लेटलेट्स का हमारा अहम भूमिका है उसमें, ठीक है। अब एक नोट्स में क्या बताया जा रहा है कि एक बीमारी होता है डेंगू, जो एडिज एजिप्टी एडिज एजिप्टी मच्छर के काटने से होता है, जो फिलहाल अभी प्रेजेंट प्रेजेंटेशन में भी क्या हो रहा है, ज़्यादातर फैल रहा है। कौन सा? डेंगू। जिसके कारण ये क्या करता है, डेंगू जो मच्छर है, एडिज एजिप्टी जो मच्छर है, इसके काटने से क्या होता है, मनुष्य के बॉडी में प्लेटलेट्स की मात्रा एकदम डाउन कर देता है। और जब प्लेटलेट्स की मात्रा अगर डाउन कर देगा तो आपका बॉडी है जो ज़्यादा ये ज़्यादा देरी तक क्या नहीं रहेगा, मतलब कि वो ज़्यादा देरी तक वो मतलब उसको बोल सकते हैं आप मतलब लाइव नहीं, ज़िंदा नहीं रह पाएंगे। क्यों? क्योंकि प्लेटलेट्स आपका इतना डाउन हो जाएगा कि ज़िंदा नहीं रह पाएंगे। हमारे बॉडी में मतलब कि हम लोग जब जीवित हैं, क्यों? हमारा प्लेटलेट्स क्या है, नॉर्मल पर्सन में क्या होता है, प्लेटलेट्स मतलब एक ऑलमोस्ट लगभग उसका समान होता है, जिसके कारण वो क्या होता है, जी पाता है। और ये ऐसा मच्छर है, एडिज एजिप्टी ऐसा मच्छर है जो अगर मनुष्य को काटने से अगर उसमें वो वायरस की तरह, ये एक वायरस की तरह फैल रहा है, ठीक है। आज आज के डेट में भी ये फैल रहा है और पहले भी फैलता रहता था, ठीक है। ये समय के अनुसार होता है।
तो इसमें क्या होता है, एजिड एजेप्टी एक ऐसा मच्छर है जिसको काटने से, जो काटने से किसमें, मनुष्य को काटने से क्या होता है, उसका प्लेटलेट्स एकदम डाउन कर देता है, ठीक है, जिसके कारण मनुष्य क्या होते हैं, ज़्यादा दिनों तक वो नहीं रह पाते हैं, ठीक है। तो हमारे ये प्लेटलेट्स अगर हमारा बॉडी में अगर हमेशा नहीं रह पाए, कभी ऊंच नीच होते रहता है, ये होते रहता है, ऊंचा नीचा मतलब अप डाउन होते रहता है, ठीक है। लेकिन अगर कंटिन्यू रेगुलर अगर निरंतर अगर कमते जाए तो हमारा बॉडी क्या रहेगा, डेड हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें प्लेटलेट्स द्वारा अनुरक्षण हम हम लोग को ज़रूरी था पढ़ना, और ये हमारा टॉपिक में भी आया है, ये NCERT बुक्स में आया है, इसलिए आप लोग को पढ़ा दिए। और देखिए ये जो जो चीज़ आप लोग पढ़ रहे हैं ये सब किस में पढ़ रहे हैं, transporation में पढ़ रहे हैं, वहन में पढ़ रहे हैं। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है लसिका, लिम्फ के बारे में जानेंगे, और उसके बाद हमारा वहन क्या होगा, समाप्त हो जाएगा। इसको नोट्स कर लीजिए। आता है हमारा अब मेन, अब लास्ट टॉपिक हमारा आता है वहन में, transporation का लास्ट टॉपिक है हमारा लसिका, ठीक है, जिसको लिम्फ भी बोला जाता है। बैक साइड में आप लोगों को प्लेटलेट्स के बारे में बता दिया गया है। अब हमारा लास्ट टॉपिक है ये लसिका के बारे में, ठीक है। उसके बाद हमारा ये वहन transporation क्या हो जाएगा, the end हो जाएगा। क्या हो जाएगा, the end हो जाएगा। अब इसमें देखते हैं, इसमें सिर्फ दो मिनट का लेक्चर है, इसको समझा देते हैं इसमें लसिका में होता क्या है, ठीक है, समझते चलिएगा। यह एक अन्य प्रकार का दाब है, ठीक है, जो वहन में भी सहायता करता है। वहन में भी क्या करता है, सहायता करता है, मतलब transporation है। जब बैक साइड में आप लोग को वहन के बारे में बताए ही हैं। इसे लसिका या उत्तक तरल कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इसे लसिका या उत्तक तरल भी कहा जाता है। कोशिकाओं की भित्ति में उपस्थित छिद्रों द्वारा कुछ प्रोटीन तथा रुधिर कोशिकाओं वहन निकलकर, कोशिकाओं से वहन निकलकर उत्तक के अंतः कोशिकाओं कोशिकीय अवकाश में आ जाते हैं तथा उत्तक तरल या लसिका का निर्माण करता है। जैसे मतलब इसमें <coughs> यहाँ से देखिए कि कोशिकाओं की भित्ति में, कोशिकाओं की भित्ति में उपस्थित छिद्रों द्वारा कुछ प्रोटीन तथा रुधिर कोशिकाओं का में वहां निकलकर अंतःकोशिकीय अवकाश में क्या हो जाता है, आ जाते हैं, अतः उत्तक द्वारा या उत्तक तरल या लसिका का निर्माण हो जाता है, ठीक है। तो इसमें लसिका हमारा लास्ट टॉपिक था वहन में, वहन हमारा यहाँ पे समाप्त होता है। बाकी बचा हमारा एक जैव प्रक्रम का लास्ट टॉपिक, जैव प्रक्रम। जैव प्रक्रम में हम लोग जैव प्रक्रम हम लोग पहले देखें, उसमें पोषण पढ़ें, श्वसन पढ़ें, तीसरा हमारा था वहन, जो आज हमारा ये समाप्त होता है। अगला टॉपिक है हमारा उत्सर्जन। उत्सर्जन पढ़ने के बाद हमारा जैव प्रक्रम का जो चैप्टर है वो पूरा खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो लस, ये लसिका हमारा द, ये लसिका हमारा लास्ट टॉपिक था वहन का, ठीक है। वहन हमारा यहाँ पे समाप्त होता है। बाकी आप लोग को उत्सर्जन के बारे में अगले क्लास में, ठीक है। Thank you.